हेलो एवरीवन, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बढ़िया होंगे। स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ithas bodh पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज की। हमने पिछले कल से सीरीज शुरू की है जिसमें हम मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यूज को स्टडी कर रहे हैं। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाला है अगर आप NTA UGC NET JRF की प्रिपरेशन कर रहे हैं और साथ ही साथ रिवीजन के लिए भी ये बेनिफिशियल होने वाला है। दोस्तों, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और प्रेस कर दीजिए बेल आइकन को ताकि आपको नए वीडियो के अपडेट्स मिलते रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, मध्यपुरा पाषाणिक स्थल समनापुर का उत्खनन किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था बी एन मिश्र के द्वारा। और जो एच डी संकालिया है इन्होंने नवासा का उत्खनन किया था। ठीक है, तो ये भी आप याद रख सकते हैं। दूसरा प्रश्न है, भारत में शैल चित्रों की प्रथम खोज हुई थी, कब हुई थी? ये हुई थी अठारह सौ सतासठ के अंदर, सतासठ ईस्वी में। किसने की थी? क्लाइल ने। ठीक है, और ये की गई थी कैमूर हिल्स में। कैमूर हिल्स में एक जगह पड़ती है जिसका नाम है सुहागी घाट। ठीक है, वहां पर सबसे पहले हमें शैल चित्र, शैल चित्र देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, बुर्ज होम किस प्रागैतिहासिक संस्कृति का केंद्र है? ठीक है, जो बुर्ज होम है किस प्रागैतिहासिक संस्कृति का केंद्र है? तो आपके पास ऑप्शन है पूर्व पाषाण युग, उत्तर पाषाण युग, मध्य पाषाण युग और नव पाषाण युग। तो बुर्ज होम नव पाषाण युग का एक स्थल है जहां से हमको मालिक के साथ कुत्ते दफनाने के क्या है साक्ष्य मिलते हैं। दूसरा हमको क्या मिलता है? गर्तवास, गर्त आवास के भी हमको क्या है साक्ष्य मिलते हैं। नेक्स्ट है, किस क्षेत्र को भारतीय प्रागैतिहासिक टेक्स्ट बुक कहा जाता है? क्या बोला जाता है? Text book. कौन सा ऐसा क्षेत्र है जिसको प्रागैतिहासिक काल की टेक्स्ट बुक बोला जाता है? तो ये जो क्षेत्र है ये बोला जाता है बेलन घाटी को। बेलन घाटी कहां पर है? यूपी के अंदर। इसको Paleolithic age का टेक्स्ट बुक बोला जाता है। नेक्स्ट है, ताम्रनिधियां आर्यों की कृतित्व है, यह किसका कथन है? जो ताम्र निधियां है आर्यों की कृतित्व है, ये कथन है एच गेल्डनर का। ठीक है, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, किन पुरापाषाणिक स्थलों में से गर्त आवास, ठीक है, पहले भी मैंने अभी डिस्कस किया है कि साक्ष्य मिले हैं, तो बुर्जहोम तो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, यहां से तो मिले मिले हैं, और गुफकराल यहां से भी मिले हैं, तो आपका राइट जो ऑप्शन है बी। नेक्स्ट है, भारतीय स्थल पर गड्ढे खोदने के साक्ष्य निम्नलिखित में से किस प्राचीन स्थल पर पाए गए? गड्ढे खोदने के साक्ष्य कहां से मिलते हैं हमको? बुर्जहोम, गड्ढे मतलब गर्तवास, और रंगपुर, यहां से हमको तीन तीन गर्तवास मिले हैं। नेक्स्ट है, भारतीय उपमहाद्वीप में निम्नलिखित किस स्थल से सर्वप्रथम होमिनिड जीवाश्म की खोज की गई? ठीक है, ये आप सभी लोग जानते हैं कहां से हुई है, हथनौरा से। ठीक है, यहां से हमको सर्वप्रथम जीवाश्म की खोज मिलती है। नेक्स्ट है बागोर। बागोर के बारे में सबने पढ़ा है। बागोर प्रथम काल का संबंध निम्नलिखित में से किस संस्कृति से है? आपके पास ऑप्शन है उच्च पुरापाषाण काल, ताम्र पाषाण काल और मध्य पाषाण काल। तो आपका जो राइट आंसर है वो है मध्य पाषाण काल। नेक्स्ट है, भारत में निम्नलिखित में से किस नवपाषाणिक स्थल को सर्वप्रथम सूचित किया गया? इसमें आपका राइट ऑप्शन है, इसमें आपका राइट ऑप्शन है लिंगसुगुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन, हड्डी की मातृदेवी मूर्ति प्राप्त हुई है, ये हुई है आपकी विंध्य घाटी के उच्च पुरापाषाण काल से। ठीक है, आप लोग नोट करते जाइए आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। लास्ट में आपने कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि आपके ट्वेंटी में से कितने क्वेश्चन सही हुए हैं, मतलब आपको कितने आते थे और कितने ऐसे क्वेश्चन थे जो आपने पहली बार सुने हो। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, बूचड़खाना क्षेत्र का साक्ष्य प्राप्त हुआ है, कहाँ से प्राप्त हुआ है बूचड़खाना साक्ष्य? ये हमको मिलता है महादह से। ठीक है, नेक्स्ट है थर्टीन, तोबा ज्वालामुखी राख सर्वप्रथम प्राप्त हुई। ठीक है, ये क्या है? वोल्केनो है। ये सबसे पहले हमको सोन घाटी में प्राप्त हुई है। नेक्स्ट है, अधोलिखित में से कौन मध्य सोन नदी घाटी का प्राचीनतम भूतात्विक जमाव है? सबसे पुराना जमाव कौन सा है? ऑप्शन सी, सिहावल। ठीक है, जो ज्वालामुखी से भूमि का जलाव जमाव है, जमाव इकट्ठा हुआ है, ये सबसे प्राचीन है और खेतोही सबसे नवीनतम है, सबसे नया है ये वाला। ठीक है, ये सबसे पुराना है, पुराना। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख लीजिए फिफ्टीन, लघु पाषाण उपकरण अधोलिखित किस संस्कृति के प्रमुख उद्योग है? जो लघु पाषाण उपकरण है ये मध्य पाषाणिक संस्कृति के प्रमुख उद्योग है। ठीक है, लघु पाषाण यानी कि छोटे छोटे जो पाषाण के औजार हैं, पाषाण मीन्स पत्थर के जो औजार हैं वो हमको कहाँ से मिलते हैं? इस तरह के औजार ये ये हमको मिलते हैं मध्य पाषाण कालीन संस्कृति से। नेक्स्ट है अठारह में रॉबर्ट जो यूसफुड थे, इन्होंने हस्त कुठार इनको मिला था। कहाँ से मिला था ये? ये मिला था पलवरम से। ठीक है, पलवरम से मिला था। नेक्स्ट है सर्वाधिक संख्या में हस्त कुठार यानी कि जो हैंडेक्स है, हैंडेक्स कहाँ से मिले थे हमको? ये मिलते हैं हमको निम्न पुरा पाषाण काल से। यहाँ पे आपके पास अपर है, एक अपर पैलोलिथिक आता है और उसके बाद आपका आता है मिडल और फिर लोअर, लोअर पैलोलिथिक में ये हमको मिलते हैं। नेक्स्ट है प्राचीन मानव प्रजाति, सबसे प्राचीन जो मानव प्रजाति है वो कौन सी है? ये है आपका ऑस्ट्रेलोपिथेकस। ठीक है, नेक्स्ट है आधुनिक मानव होमोसेपियंस, होमोसेपियंस संबंध है किससे? होमोसेपियंस ब्लेड से है। उन्होंने एक तेज नुकीले धार वाले पत्थर बना लिए थे, इस तरीके के छोटे पत्थर। नेक्स्ट है भारत में नवपाषाण काल का निम्नलिखित में से कौन सा स्थान था जहां बड़ी संख्या में हड्डी से बने औजार प्राप्त हुए हैं? ये है आपका चिरांद। चिरांद कहाँ पे पड़ता है? बिहार के अंदर।
यहाँ पे हमको बड़ी संख्या में हड्डी के औजार प्राप्त हुए हैं। अग्निकुंड का भी हमको यहाँ से साक्षी मिलता है, अग्निकुंड, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये आंसर की है और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। प्लीज़ वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और जो भी आपके सुझाव है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और साथ ही साथ आप बताइए कि आउट ऑफ ट्वेंटी आपका स्कोर कितना है, यानी कि ट्वेंटी में से आपका स्कोर कितना है वो आपने बताना है कमेंट बॉक्स में। जो लोग भी वीडियो को देखेंगे वो वीडियो में के कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेंगे कि आउट ऑफ ट्वेंटी आपको कितने क्वेश्चन नहीं मिले, ठीक है।